आठवीं स्कॉलरशिप के फुल कोर्स के वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Scholar Guide को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमारा फिफ्थ यूनिट चल रहा है Creative Writing, उसमें हमारा आज का सब यूनिट है वेबसाइट्स। वेबसाइट्स जिसे हम सिर्फ साइट भी कहते हैं, website also written as website और simply site is a set of related web pages. ये जो है वेब पेजेस का एक सेट होता है, typically served from a single web domain. एक वेब डोमेन से ये जो है सेव सर्व्ड किया जाता है। बहुत सारे इसमें अलग-अलग वेब पेजेस होते हैं। A website is hosted on at least one web server accessible via a network. ये जो है वेबसाइट वो एक वेब सर्वर के ज-, ज़रिए होस्ट किया जाता है वाया नेटवर्क, नेटवर्क के ज़रिए। अब इस तरह के जब वेबसाइट पर मुनहसिर क्वेश्चंस आते हैं तो उस वक्त हमें कौन सी चीज़ें ध्यान में रखनी है। First, read thoroughly the website to understand whether the website is personal website, a commercial website, a government website or a non-profit organization. हमें पहले जब हम इस तरह की वेबसाइट देखेंगे क्वेश्चन पेपर में तो उस वक्त हमें देखना है कि वो पर्सनल वेबसाइट है, कमर्शियल है, किसी कंपनी वगैरह की है, या फिर गवर्नमेंट की वेबसाइट है, या फिर कोई एनजीओ वगैरह नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट है, वो हमें देखना है। Secondly, read the questions carefully and try to understand signs given on the tool bar, menu bar, task bar. तो हमारे को जब कंप्यूटर के अंदर जब हम वेबसाइट्स ओपन करते हैं तो उसमें हमें देखना है कि टूल बार में, मेनू बार में, टास्क बार में कौन-कौन से साइंस दिए गए हैं। Read names of websites and information given on the website. अब वेबसाइट जब हम ओपन करते हैं तो उस वक्त हमें कौन सी इंफॉर्मेशन दी गई है उसमें वो हमें देखना है, उसका नाम देखना है कि वो कौन सी वेबसाइट का नाम वहाँ पे दिया गया है। वेबसाइट जो है हमेशा डब्ल्यू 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 डॉट से स्टार्ट होती है। Try to understand purpose behind forming website and information given on website. अब जो वेबसाइट होती है उसका क्या पर्पस है, या फिर वो किसी, अ, इंटीरियर डेकोरेशन की वेबसाइट है सपोज़, या फिर कोई कंपनी की है जिसमें प्रोडक्ट्स है, क्लोथिंग है, कपड़े की, कपड़े वगैरह है, या फिर स्टेशनरी का है, या फिर यूटेंसिल्स का है। तो इस तरह से हमें वो देखना है कि वो कौन से इस, अ, प्रोडक्ट से रिलेटेड वेबसाइट है, उसमें कौन सी इंफॉर्मेशन दी गई है।
उसका पर्पस क्या है। नेक्स्ट है fifth, questions on websites should not be based on information और पैसेज। क्वेश्चन ऑन वेबसाइट्स, अब वेबसाइट पर जो सवाल दिए जाते हैं वो जो है उस कोई पैसेज नहीं होता है वो, या फिर उसके अंदर कुछ जो इन्फॉर्मेशन होती है उससे रिलेटेड नहीं होता है, बल्कि कुछ कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जैसे कि वेबसाइट का नाम क्या है, वो किससे रिलेटेड है, थोड़ी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन उसमें पूछी जाती है क्वेश्चन में। और इसका मकसद क्या है कि बच्चों के अंदर, स्टूडेंट्स में इंटरनेट एप्लीकेशन का यूज़ किस तरह से किया जाता है, वेबसाइट किस तरह से रीड की जाती है, या फिर वेबसाइट के बारे में इंफॉर्मेशन बच्चों के अंदर पैदा हो, वो उसकी मालूमात हासिल करे, इस, इसका यही सिर्फ पर्पज़ है आपको आपके सिलेबस में देने का। देखते हैं क्वेश्चंस, सैम्पल क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए यहाँ पर एक आपको पेज दिया गया है, web page. Let's read the website and choose correct alternative of the following questions. यहाँ पर देखिए एम जे, ये शॉर्ट फॉर्म है मराठे ज्वेलर्स, उसकी वेबसाइट है ये। तो हमें उस पर रिलेटेड एक क्वेश्चन दिया गया है, what does M J logo stand for. देखिए ये एक लोगो है, उनका एक सिंबल है मराठे ज्वेलर्स का। तो एम जे किसके लिए, आ, मतलब किसका शॉर्ट फॉर्म है, M J stands for Marathe jewellers, जो कि यहाँ पे दिया गया है। वो हमारा मैग्निफिक, मैग्निफिकेंट ज्वेलर्स है, मराठे ज्वेलर्स है, मार्ठे ज्वेल्स है और मार्वलस ज्वेलर्स है। तो देखिए यहाँ पर जो दिया गया है मराठे ज्वेलर्स, तो ये हमारा दो नंबर का ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है वही वेबसाइट है, उस पर सेकंड क्वेश्चन है the name of mentioned website is. अब इस वेबसाइट का नाम क्या है, तो वेबसाइट का नाम जो है वो यहाँ पर होता है। देखिए W W W dot Marathe jewellers dot com, ये जो है उसका नाम है। तो ये फर्स्ट नंबर का ऑप्शन है हमारा, जिसमें W W W dot Marathe jewellers dot com दिया गया है, जो कि वेबसाइट का नाम है। एक अगली वेबसाइट दी गई है, let's read the website and choose correct alternative of the following questions. यहाँ पर देखिए इसका नाम है अवंतिका ग्राम, अवंतिका ग्राम, कलाग्राम, अवंतिका कलाग्राम। तो इसके ऊपर जो दिया गया है, तस्वीरें वगैरह दी गई है, उससे ऐसा लगता है कि ये किसी आर्ट वगैरह का के ताल्लुक से है। यहाँ पे अबाउट अस है, गैलरी है, फैसिलिटीज़ एंड एक्टिविटी है, ट्रैफ Tariff, products and contact us. तो अभी इस पर मुनहसिर सवाल है, the words about us explain और टेल अस अबाउट। तो ये जो अबाउट अस इस तरह का जो यहाँ पर एक आइकन दिया गया है, ये इस, इसका क्या मतलब होता है, ये क्या हमें जाहिर करता है। तो देखिए यहाँ पर ये हाईलाइटेड है, ये जो गैलरी है, फैसिलिटीज़ एंड एक्टिविटीज़, ये जो अदर, अम, जो यहाँ पे दिए गए हैं आइकन्स वो हाईलाइटेड नहीं है, ये डार्क शेड में है, यानी इस पर जब हम क्लिक करते हैं तो उसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो हमें सामने डिस्प्ले होती है। जब आप इसको एक्चुअली हैंडल करेंगे तो उस वक्त आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे अबाउट अस का मतलब क्या होता है कि जो भी कंपनी है वो उनके बारे में, वो कंपनी अपने बारे में जो इन्फॉर्मेशन देती है वो इसमें दिया होता है अबाउट अस, यानी वो कंपनी अपने बारे में मालूमात देती है। जैसे कि यहाँ पे अवंतिका कलाग्राम ने अपने बारे में यहाँ पर दिया गया है, दिया है कि Avantika Kalagram art craft and adventure resort is an ideal day and overnight picnic spot which provides you an opportunity to learn art craft while you enjoy your holidays. यानी हॉलीडेज़ में हॉलीडेज़ एंजॉय करते हुए आप आर्ट वगैरह क्राफ्ट वगैरह सीख सकते हैं यहाँ पर, ऐसा ये रिसोर्ट है। तो ये एक लाइक होटल का, अ, ये है वेबसाइट है अवंतिका कलाग्राम। तो ये अबाउट अस का मतलब होता है कि प-, कंपनी जो है अपने बारे में बताती है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है personal appearance, physical appearance, history या फिर डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन अबाउट कंपनी। तो यहाँ हमारा, हमारा 4 नंबर वाला ऑप्शन सही होगा कि ये अवंतिका कलाग्राम जो है वो अपनी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देती है अबाउट कंपनी। अगला है सेकेंड क्वेश्चन है इसी वेबसाइट पर मुनहसिर, what stay facility is not included in the website. अब कौन सी स्टे फैसिलिटी इस वेबसाइट पे इंक्लूडेड नहीं है? तो देखिए अगर हम इस वेबसाइट को देखेंगे तो यहाँ पर स्टे फैसिलिटी यहाँ पर दी गई है, यहाँ पर पिक्चर्स के ज़रिए बताया गया है कि कौन-कौन सी फैसिलिटी है। यहाँ पर अभी ये ब्लैक एंड वाइट में है और इमेज है तो सही तरीके से दिखाया नहीं, दिख, दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन यहाँ पर जो है वो स्पेशल टेंट नहीं है, इसलिए हमारा सेकंड नंबर वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है let's read the website and choose correct alternative of the following questions. Travelocity ये एक वेबसाइट है, तो इससे ही नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये ट्रैवल, अ, ट्रैवलिंग की, अ, वेबसाइट है। देखते हैं question, what is the name of company in given website. Company का नाम क्या दिया गया है? तो ये जो, अ, लोगों के साथ में यहाँ पर जो बोल्ड में या फिर कुछ डिफरेंट, अ, राइटिंग में जो दिया जाता है वो कंपनी का नाम होता है। तो यहाँ पे ट्रैवलोसिटी दिया गया है, तो ये हमारा ट्रैवलोसिटी सेकंड नंबर वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for what purpose will you visit the website. अब इस वेबसाइट को आप किस मकसद के तहत विजिट करेंगे? To know exam time table, to get movie tickets, cruise booking या फिर टू गेट साइंटिफिक इंफॉर्मेशन। तो देखिए ये ट्रैवल से रिलेटेड, अ, वेबसाइट है, तो यहाँ पर हम जो है वो क्रूज बुकिंग के लिए हम इसको विजिट करेंगे, यानी हमारा थर्ड नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है, let's read the website and choose correct alternative of the following question. The यहाँ पर देखिए आकर्ष, आकर्ष डिजाइन्स है। आकर्ष डिजाइन्स इसको देखकर ही लग रहा है, और यहाँ पे जो इमेज दी गई है, जो इस वेबसाइट पर लगाई गई जो इमेज है, उससे ऐसा लग रहा है कि ये कोई इंटीरियर डेकोर की वेबसाइट है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है the tag line of Akarsh design. अब इसकी टैग लाइन क्या दी गई है, तो देखिए यहीं पर दिया गया है कि Akarsh designs we create experiences, तो ये उनकी टैग लाइन है। यहाँ पर ऑप्शन में है we create happiness, we create sad moments, या फिर ई क्रिएट ब्यूटी, या फिर वी क्रिएट एक्सपीरियंसेस। तो यह जो हमारा फोर नंबर वाला ऑप्शन है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन इसी वेबसाइट से related, the name of website Akarsh designs. अब इसकी वेबसाइट का नाम क्या है, तो वेबसाइट का नाम जो है वो यहाँ पर दिया जाता है। आपको इसके पहले भी बताई हूँ मैं, यहाँ पर वेबसाइट का नाम होता है आकर्ष डिज़ाइन डॉट कॉम। तो यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन जो है वो Akarsh design dot com first वाला सही है, आकर्ष डिज़ाइन। हमें करेक्ट स्पेलिंग भी देखनी है, A K A R S H D E S I G N S dot com, यानी हमारा जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो सही है। इसी तरह के और भी आपको वेबसाइट्स और उस पर मुनहसिर सवालात दिए जा रहे हैं, आप उसे हल कीजिए और इसी वीडियो के आखिर में उसकी आंसर की भी है, उससे अपने जवाबात चेक कीजिए।